हेलो माई डिरे स्टूडेंट वेलकम चू माई यूटूब चैनल शिक्षा विदाशा आज मैं आप सभी को NCRT सिरीज क्लास लेकि 6 क्लास लेकि 12 जियोग्राफी पढ़ाने जा रहे हूं जिसमें हम देखेंगे NCRT कोशन आंसर भी इसमें हम कवर करेंगे तो आए चैप्टर नमबर वन की ओर चलते हैं तो चैप्टर नमबर एट है हमारा भारत जलवायू वनस्पत्य अथा इसके वन्यव राने तो आज हम जलवायू की बारे में पढ़ेंगे कौन-कौन से जन्तु हमारे पाए जाते हैं क्या आप मोसम के बारे में प्रति दिन समाचार पढ़ते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बताए हां या ना तथा टेलिविजन पर देखते हैं या दूसरे को इस संबस बाते करते हुए सुना है कभी आपने के मोसम वायूमंडल में प्रति दिन होने वाले परीवर्टर मतला बदलाव इसमें तापमान वर्षा सूरे की विकंड इतिहादी समलित होती है जो परिवर्तन बतलाते हैं उसमें तापमान के बारें बताया जाता है वर्षा कब होगी उसके बारें बताता है कि वर्षा ना होने से कैके नुकसान हुए टेलिवेजन उसके बारे में बताया जाता है साथ में ये हमें बताया जाता है कि सूरे की आज टेमपरिचर हमारा कितना होगा ततकल कितना होगा जिससे हमारी भारत पर इंडिया पर वर्ल्ड में क्या कभाब पढ़ने गळाला है तो उधारन के लिए मौसम कभी गर्म या कभी ठंडा होता है, कभी-कभी आस्मान में बादल चाय जाते हैं, तो कभी-कभी वर्षा दीखने को मिलती है, आपकी ध्यान दिया होगा कि जब बहुत अधिक दिनों तब मौसम गर्म रहता है, तब क्या होता है, तब आपको उनी वर्षाका नहीं पड़ती है, तब खाने पिने में थंडे प्रधार का पसंद करते हैं, उसके वीपरित इसके अपोजित, जब ऐसे दिन होते हैं जब आप उनी वस्त के बिना ठंड लगती है तब ठंडी और तीज हवाएं चलती हैं बहुत तेज़ सर्दी होती तीज तरह इनी दिनों में आप गर्म चीजे खाना पसंद करते हैं समाने तब भारत में प्रमुख मौसम होते हैं दिसंबह से फरवरी हो तक मोशन में बहुत तेजर सड़ी होगी तरह था मार्च से माइ तक की गर्मी मौसम में बहुत अधिकर बढ़ती हैं सब से अधे गर्मी वला दिन होता है जून से जुलाई तक आपने दीचा ही होगा जिसमें बच्चों को दो महिने के चुटिया मिलती है जून से सितंबर तक दक्षमी वश्मी मानसुव का मोसम बहुत वर्षावला होता है अक्टूबर तथा नवंबर में मानसुव के लोटने का मोसम शर्द होता है जब आच्छा मौसम चलता है गर्मी अवला तब हमें शर्द मौसम कहते हैं और जब वर्षा होती है तो वर्षा जून से लेकि स्टमबा तर नर्ष वर्षा होती है अब हम पढ़ेंगे शीत रित्तु क्या आपने पहले कभी शीत रित्तु के बारे में सुना है तो शीत रित्तु हमारी क्या होती है ठंडे मौसम में सूरे की सीधे किरने नहीं पढ़ती है जब शीत रित्तु होती है तो सीधी किरने हमारे पर नहीं पढ़ती है जब गर्मी के मौसम में सूरे किरने अधितर सीधी पढ़ती है बिल्कुल सर के उपर पड़ती है, तापमान बहुत अतिकर्म हो जाता है, दिन के समय गर्म ज़ता शुश्क फ़वने भैती हैं, जिससे हमें लू कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, लू कहते हैं, अक्सर जून और जुलाई में अतिक लू का सामना लोगों को करना पड़ता है जिससे काफी लोग बिमार हो जाते हैं आईए नेक्स स्लाइट की ओर चलते हैं जिसमें हमने देखा यह आपको करकी देखना है तो इसमें क्या करना है तो आईए मैं आपको बता हूँ यह आपकी एक्टिविटी है जो आपको करनी है जिसमें हमने देश के सभी लोकों में भागों में लोग अपने शेतर में पाएंग जाने फलो, ठंडे पेजर तदा शर्वत कहा जाता है इनका सेवन करते हैं ये पेपरधार प्यास को बुझाने के सबसे अच्छे सादन जथा लोग के दूश पुभावों से हमारा रक्षा करते हैं हमारी शरीट को बचाते हैं तथा अपने आप कभी भी आप, बेल, मेवो, इमली, तरबू, सता धें का शर्वत जैसे छाज, मठा, मीठा, आधी पीए हुए हैं बहुत से लोग केला, आप की मिल्क शेक भी बनाते हैं तो आए गर्मी के बाद पहली वर्षा हमें आनंद प्रदान करती हैं हमारे सभी भागों में भाषाओं में वारिश होती हैं तथा ये वह सुनने में बहुत अच्छे लगते हैं तथा हमें अनंद प्रद करते हैं वर्षा के दो गानों को याद करें तथा एक सब मिलकर निकाएं तथा नेक्स है वर्षा पर पांच कविताओं को एकठा करकर करें तथा विभिन भाषाओं में वर्षों के नाम के जानकारी अपने मित्रों परोसियों तथा परिवार के सद्रसिक से फ्राप्त करें तौ आईए श्अब से उपर्ण गान करें एक हिंदी में इसे क्या पहते हैं Baptist और उर्दू में इसे वर्षा पहते हैं दक्षमी पर्षमी मानसुन वर्षा का मोसम किस प्रकार होता है तो यह मानसुन आगे बढ़ने का मोसम है इस समय पवन बंगाल के खाड़ी तता अर्व सागर से स्थलकी और बहती है वे अपने अपने साथ नमे भी लाती है जब ये पवन पहाड़ी से डगराती हैं तब नहाँ पर वशा आतरी होती है साथ में हमने देखा मांसून के समय मांसून के लोटने के समय शर्दरीतू जो शर्दरीतू होती है वहाँ पर क्या परत होता है इस समय पवन इस थल्य भागों से लोट कर बंगाल की खाड़ी और बहती है यह मांसून के लोटने का मौसम होता है जिस जब मौसम बंगाल की खाड़ी और बहती है तब हमें पदा चलता है कि मांसून आने वाला है तरह ठंडी ठंडी हवाएं चलने लग जाती है भारत के दक तमिल्नाडू में किस-किस मौशा में वर्षा होती है तमिल्नाडू एंदर पदेश में इस मौशा में वर्षा होती है इस इस्थानों पर अन्येक वर्षा मापी गई है मौशम का आउसद दशा को जलवायू कहते हैं जलवायू का मतलब होता है जहां पर अत्य धीक मौशम व मांसुनी जलवायू क्या कहते हैं मांसुनी जलवायू क्यों कहते हैं यहाँ पर भारत के मैंजे मांसुनी को मांसुनी जलवायू के नाम से जाना जाता है मांसुनी शब्द अर्भी भाषा के मौसिक से लिया गया कहां से लिया गया अर्भी भाषा के मौसिक से लिया गया जि भारत में क्रिशी वर्षा पर निर्भर होते हैं अच्छे मांसुन का मतलब है राप्ते वर्षा तेदा प्रचूर मातरा में फसलों को उगना उत्पादम सबसे ज़्यादा उगाना मोसन के तरह होता है वारत में क्रिशी वर्षा पर निर्भर होते हैं यदि क्रिशी जितनी ज़्यादा क्रिशी अच्छी होगी उसमें वर्षों का भी साथ बहुत अधिक होता है अच्छे मौनसून का मतलब है प्रयाब्त वर्षा जितनी अच्छी वर्षा होगी उतना अधीक तता अच्छा अनाज होगीगा तो नेक्स क्यों चलते हम अगर किसी वर्ष मौनसून वर्षा कम हो तो क्या होगा? क्या बता सकते हैं? वर्ष प्रभावित होगी या नहीं तो अगर किसी वर्ष में मौनसूर वर्ष कम होतो तो वर्ष में प्रभावित फसले प्रभावित होंगे पर कोई के पानी का स्थर भी काफी उपर से जाएगा और गर्मी का मौसम लंबा हो जाएगा या छोटा तो इस्थान से राप देंगे, ठीक है, क्या इस्थान से छोटा हो, मौस गर्मी को मौस लंबा होगा, या छोटा, नेक्स क्यों चलते हैं, जिसमें हमने देखा, किसी स्थान की जलवायू, स्थिती, उसके उंचाई, स्थिती, समुंदर से दूरी, तता उच्वाच पर निर्भर होती है, इन सारी चिदे को किसी जलवायू, निर्भर होती है, क्या निर्भर होती है, किसी स्थान की जलवायू का अगर आप पता लगाना चाहते हैं तो इसकी स्थिती उच्छाई समुंद्र से दूरी तता उच्छवावच पर निर्भर करती हैं इसलिए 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 आप क्या करेंगे हमें भारत के जलवायू में छेत्रे विभंता कनुभा होता है कि किस-किस छेत्र पर क्या हैं जो अत्यदिक गरम हैं तो जैसल में थता विकाने यह सबसे अधिक गर्मी वाले छेत्र हैं नेक्स हैं जबकि जम्मू और कश्मीर की दास्यव कारीगल में बर्फीला ठंड पड़ती हैं छेत्र में जैसे मुंबड़ी तता कॉलकत्ता की जलवायू मद्यम हैं वापक कम सर्दी होती हैं वे ना ही अधिक गरम होते हैं और ना ही अधिक ठंडे समुद्री तट पर होने के कारण ये बहुत अधिक आत्रवले होते हैं विश्र में सबसे अधिक वर्षा में घाले में सिद मौसिन राम में होती हैं कहां पर होती हैं मौसिरा में सबसे अधिक वर्षा होती है तिदा जबकि किसी किसी वर्ष इस्थानों के जसल मेर में वर्षा नहीं होती है यहां पर वर्षा दिक नहीं पाई जाती है इसाथ में हम देखेंगे प्राकृतिक बनस्पति क्या है हमने अपने 4ब विभीन प्रकार का पोधा जीवन देखर है कि कौन कौन से दाँके पोधे हते हैं कोई जारी वल्ली होते हैं कोई गटील vigil होते हैं अनिक प्रकार के पॉधों के बारे का भारा है हरे घास वाले मैदान में खेलना इतना अच्छा लगता है कि कुछ पोदे छोटे होते हैं जिन्हें जाड़ी कहते हैं जो पोदे छोटे होते हैं जाड़ी कहते हैं जैसे कैक्टस का पोदा तो तो फूल वाले पोदे थी हादी इसके अतरीक बहुत से लंबे व्रिक्ष होते हैं, उनमें से कुछ की शाकाई, पत्तियां होते हैं, उनकी शाकाई ही भी निकलती हैं, तदा पत्तियां भी वहां से निकलती हैं, उनके नाम है नीम, आम, तदा अन्नेक प्रकार के वहां पे वोधे पाई जाते हैं कुछ ब्रिक्स एचे होते हैं जिनमें पत्तियों की महत्रा बहुत कम होती है जैसे नार्विल का घास चाड़ियां तो थे जो बिना मनुश्य की जाहता से उपजे हैं उन्हें प्राकर्थिक बनस्पति कहते हैं क्या आप यह नहीं सोचते कि एक दूसरे से किन्स प्रकार ये बिन हैं किस प्रकार पेड़ पोदे बिन हैं कोई चोटे पेड़ पोदे पाए जाते हैं कोई कटीली होते तो बिना कोई काटे वले की होते हैं अलग अलग जलवाईयों में अलग अलग प्रकार की बनस्पति पाई जाती हैं आपने दिखा होगा अकसर किसी जब अधिक वर बारत में अलग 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 परकार की वनस्पति पाई जाती है। बारत की वनस्पति को पांश परकार में भाजित किया गया ह। कितने प्रकार में भाजित किया गया वच्छों पांच प्रकार में भाजित किया गया वह किस प्रकार है उष्ण कटी बंदिये सदा बाहर वन जो हमेशे सदा बाहर रहते हैं उष्ण कटी बंदिये पत जड़ वन जो आदे छे महिने तक या तीन महिन तक जड़ जाते हैं कट प्रकार के के बरन सुतियां पाई जाती है तो अदो देखेंगे उश्ण कटी बन्थ lawsUNG कि उस्ट नगटी बन्थे वर्षा वन किया कंप कबशाड़ में में उ झेजर में पाल जाता है जहां पर अधिक होती है। वाहां पर वर्शावन इस बहुत, ही बहुत जादा घने होती है। इनमें बहुत सारे घने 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 प्रकाय की पाई जाते हैं पेड़ बोड़ी नेक्स टेप हमारा क्या अपने उच्छन कटी बंद्य वर्षावन देख रखे हैं तो कमेंट बोक्स चरूर बता है कि सूरे कप्र का जमीन तक नहीं पहुंच पाता है विक्षो की अनिक परजा पातियां इनमें पाई जाती है यह वर्षा के अलग अलग समय में अपनी पत्यां को घिराते हैं तक मैंने आपको बताया विसकोई मास में गराएंगा जो कभी ज़ड़ते नहीं उन्हें सदाबार वन के नाम से जाना जाता है अंडवा निकोबार दीप समूर उत्री पूर्विराजी की खुछ भागो तता पश्मी घाट की सक्रिय पट्टी में पाई जाने वाली वरिक्ष महोगमी एवोनी तता रोज़ोट होते हैं उष्नकटीबंद्य वन पतजड वन हमाय देश के बहुत बड़े भागों में इस प्रकार वन पाय जाते हैं इन वन्हों को मानसुनी वन कहते हैं मांसुन के अनुसर अपनी पतियां में परिवर्दन लाते हैं तता ये कम घने होते हैं ये घने नहीं होते हैं और वर्षा के निस्टित समय में अपनी पतियां गिराते हैं जब वर्षा होते हैं तभी अपनी पतियां को गिराते हैं इन बनों में पाई जाने वाले मेधुन पेड, साल, सैगोन, पपिल, नाम, नीम, शीशम तता है, ये इनमें समलित है, ये मध्य, उत्तरी परदेश, उत्तर परदेश, बिहार, जारकन, चत्तिसगर और इसा तता महाराख से कुछ भागों में पाई जाते हैं, तो क्या आप इ जानते हैं, जिस प्रकार ये अपनी पत्यां गिरा रहे हैं, ठीक है बच्चों, कटीली जाड़े, क्या होती है, कटीली जाड़े के बारें पढ़ें पढ़ेंगे, इस प्रकार वनस पत्ति देश की शुश्क भागों में, पानी की शती के कारण, शुख्ष होता है, जहां पंजाब, हरियान, पच्छिंगाड के पूर्व, ढाली तता गुजरात में पाए जाते हैं, तो इन इस्थानों पर इकटीली जाड़ें देखने को आपको मिलेंगे, तो नेक्स्ट रेप हुमारा कटीली जाड़ें का डागराम, तो कटीली जाड़ें का डागराम इस प्र परवतों में उचाई के अनुसार वनस्पति की भी भी परकार में पाए जाती है, जिस परकार हमारा परिवर्तन होगा, उस परकार ये मारे वनस्पतियां परवतों में पाए जाएगी है, उनकी उचाई बढ़ने के साथ तापमान में भी कमी आती है, तता समुद्री तल से 1500 Metre से 1500 Metre नाव सब्याइब के बीच प्योड़ का करो होता है तो आअए परवतिय पहाड़े के ओर दीखते हैं यہ है हमारा परवतिय जिसी हम कहते हैं परवतिय गीनस्काथी तो जिन्होंने परवतिय नहीं देखी तो वो इस प्रकार उसका ध्यान कर सकते हैं इन्हें परवति वन के नाम से जानते हैं और यह हमारते मैग्रोव वन तो आएए मैग्रोव वन के बारे में पढ़ते हैं पहले हम परवति जो वनस्पती हमें देखिए उनका अकार शंकाकार होता है ये पोदे शंकुधारी विक्ष कहलाते हैं इन वनों के महत्पुन विक्षचीड पाइन तथा देवडार है ये यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं अब पढ़ेंगा मैग्रो वन क्या आप मैग्रो वन के बारे में जानते हैं यदि नहीं तो आईए इसके बारे में हम पढ़ते हैं ये वन खारे पाने में भी रह सकते हैं मतलब ये अत्वधिक खारे पाने में भी वाई जाते हैं ये पश्विं भाग के सुंदरवन तता अंडमान एम निकोबार के दीप समय में पाई जाते हैं सुन्दरी इस प्रकार के वनो तथा इसके महत्पन परजाती है सुन्दरी इनके मैगरोवन की परजाती होती है तथा इस परजाती के नाम पर छेत्र का नाम सुन्दरवन पढ़ा है तो सुन्दरवन का नाम किस परजाती के कारण इसका नाम पढ़ा है हम वनों के अफशकता क्यों होती है आप सभी को पता ही होगा अगर पीड़ पोदे नहीं हो तो हम परप्ड़ भी नहीं पाएंगी तो वन हमारे लिए भूद अधीक लाबदायक होते हैं यह कारे करते हैं मतलब अलग अलग प्रकार के खारे करते हैं जैसे टेबल बनाने के लिए बनाने के लिए जिस टेबल पर भेट के पढ़ते वो बनाने K पीड़ पोदे ऑसीजंण छोड़ते हैं जिसे हम सांस की उप्योग में लेते हैं पीड़ पोदे ऑनक vacagnes ism और जो हम कारवंडाय उपसेट ग्रहेंड करते हैं उसे यह लेते हैं पेड़फोदे ग्रहेंड करते हैं पेड़फोदों की जड़ मिट्टी को बांदे रखती हैं इस प्रकारवे मिट्टी के आपरदन को रोकते हैं पेड़फोदे करते हैं जड़ों को मिट्टे में बांद सेहाधी देखने को मिलते हैं वन वनस्पति के प्राकरती वनस्पती कौन-कून सी है पिडीडों के अन्दधून कताई मतल्द अत्य दी कताई होने के कारण भारी मात्रा में प्राकरती का वनस्पत्य समाथ्य हो गई है अभी यहाँ पर जातर बनस्पते देखने को नहीं मिलती क्योंकि लोग अपने फाइदे के लिए ने काटते जा रहे हैं हमें अधिक बोदे लगाने चाहिए जो पेड़ से बचें तदा उनकी रक्षा करनी चाहिए लोगों को पेड़ों के महत्र के बारे में बताना चाहिए हम लोग कुछ खास अयोजन जैसे वन महोसो मना कर अधिक से अधिक पेड़ का प्रियास कर सकते हैं लगाने के लिए तैता यदि आप सभी का जनव दिन होता है तो उस दिन आप एक पोधा लगा सकते हैं अपने हर vine दिन पर एक पोधा लगाएं प्रिथी को रावरा रख सकते हैं am प्रकार के वन्य जीव का निवास होता है कि आपने देखा काफी सारी चड़िया अपना पेड़ों में बनाती है उसी प्रकार वन्य जीव के निवास करते हैं यहां पर रहते हैं वन्यों में जन्तों की हजारे पर जाती हैं बड़ी संक्या विविन प्रकार के सरी सर, उबचर, पक्षिया, संधारी, कीट, क्रित्यम का निर्वास होता है वह यहाँ पर रहते हैं बाग हमारा राष्ट्रे पशुग है बाग के हमारा राष्ट्रे पशुग है यह देश के विविन भागों में पाया जाता है निवास जैसा कि आपको यह चित्र में बताया गया है तो हमने देखा सिंग वाले गैंडे असं के जंगलों में घूमते हैं काँ पे घूमते हैं वह असं के जंगलों में घूमते हैं हाती केरल करनाचका में भी मिलते हैं जया जाते हैं। जंगली, बकरी, हिंट, अधियादी, इतिहादी, हिमाले के चेटरमर पाया जाते हैं। से अत्रिक बहुतसे दूसरे जानवर जैसे बंदर, सियार, नील जाएं, चीत तली इतिहादी यहाँ पर अधिक मात्रा में। पाई जाते हैं भारत में पक्षियों को भी ऐसे प्रचोड़ता होती है जैसे मोर हमारे राष्ट्रे पक्षी है तो मोर हमारे क्या है राष्ट्रे पक्षी भारत में पक्षी तोता मैना कभूतर बुलबुल तो बतत इत्यादी भी होते हैं अन्य भहुत सारे राष्ट्रे पक पेड़ पोदों में अपना वो धरफ बना सकते हैं उद्धान शिकारों से पक्षियों की रक्षा करते हैं क्या आप जानते हैं कि यहां पर पक्षियों के नाम बता सकते हैं ऐसे पक्षियों के नाम बताएं कि आप छेतर में पाये जाते हैं जो भारत में सापों की सेंकड़ी पर जाती हैं पाई जाती हैं भारत की सेंकड़ों उपर जाती है क्या आप सापों के नाम जाते हैं तो गता हैं तो से पहले कोबरा आता हैं और कैरत पर मुख पर जाती हैं नेक्स से अब हमारा वनों के कटने तता चानवरों के शिकार के कारण भारत में फाय जाने परजातियां जवन्य जीव की परजातियां होती हैं तता इगड़ती ही जा रही हैं बहुत सी परजातियां होतों समाप्त हो चुकिया खतम ही हो चुकियां जिनको ना निवास मिलता है इसके कारण ना उनको खाने के लिए कुछ मिलता है वो मड़ते ही जा रहे हैं उनको बचाने के लिए बहुत से नैशन पार, पशो विहार, जीव, मंडल, औरक्सी छेत्रियां पर साबिल किये गए हैं सरकारों ने हाथियों तता बागों को बचाने के लिए भी बागी परियोजना तता हस्तिय परियोजना भी शुरू की है खाल के आप जाने हैं भायत के खुछ पशो विहारों के नामड़ी मांचिते परिस्थेति बटा सकते हैं कि कहां परिजान पर पाय जाते हैं, तो आग सभी को बताना है कि यह कहां पाय जाते हैं क्या आप वन्य जीविन के संडक्षन में भी अपना हाथ बढ़ा सकते हैं जानव के शरीक के विभिन अंगों जोसे हटी सिंग पंक से बढ़े पर धर्द को खरीदने के लिए इनका उपयोग कर सकते हैं परते के वक्ष में हम लोग अक्टूबर के पहले सब्तर के वन्य जीविन सब्ताहा के रूपे मनाते हैं ताकि वन्य जीविकी निवास का संडक्षिक करने के लिए जगता लाइजा सकें तो आईए और बढ़ते हैं इसके बारे में जानिकारी हासिल करते हैं तो अब हम पढ़ेंगे NCRT के बारे में उससे पहले हम यह जानेंगे प्रवासी पक्षी किसे कहते हैं प्रवासी पक्षी कुछ पक्षी हैं जैसे पैली केन, साइबेरियन, क्रेन, स्टॉप, पैली मिंगो, पिन टेल, बतक, कली प्यू, इतिहादी प्रतेग वर्ष सर्द्य के मोसमें हमारे देश में आते हैं साइबेरियन क्रें साइबेरिया से दिसंबर के महिने में यहाँ पर हमारे भारत में दिखने को मिलते हैं तता मार्च के आराम तक यह है रहते हैं मार्च के शुरू होने से पहले-पहले यहाँ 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 पर रहते हैं कोशन नमबर वन अभ्यास से कोशन नमबर वन की पास लेंगा जिसमें हमें कोशन नमबर वन बता सका है कि कौन सी पवन भारत में वर्षा लाती क्या बता सकते हैं आपने सुना ही होगा जिस पर करमने अभी आपको चाप्टर में पढ़ाया है मानसूनी पवने भारत में वर् अच्छी मानसुप का मतलब होता है परियाप्त वर्षातता बहुत परचूर मात्रा में फसलों का उत्पादन होना तो नेक्स कुशन है अब हमारा भारत के विभीन मोसम के बार नाम बताने किस प्रकार के मोसम मारे भारत में पाय जाते हैं तो दिसंबर से फर्वरी तक ठंडा मोसम होता है जिसे सरदी में आता है मार्च से माई तक के गर्म मोसम में आते से गर्मी कहते हैं जून से सितंबर तक दशी पशी मानसुण का मोसम होता है जिसे हम वर्षा कहते हैं अक्टूबर और नवंबर में मानसून की लोटनी की समय एक मोसम को हम शरत कहते हैं तो नेक्स्ट कोशन है हमारा प्राकर्तिक वनस्पति क्या है जिस प्रकार अभी मैंने आपको बढ़ा है जो घाज जाड़ियां तता पोधे बिना मनुश्री की सहायता से उख जाते हैं उसे प्राकर्तिक वनस्पति कहते हैं बिना किसी के उगाई उख जाना उसे प्राकर्तिक वनस्पति कहा जाता है नेक्स कोशन है हमारा बारत में पाई जाने वाली भीविन प्रकार की वस्मों के नाम बनस्पती के नाम बताने हैं तो बारत में पाई जाने वाली भीविन अलग-अलग तरह की होते हैं जिस पर मैंने बता आपको पांस तरह की बनस्पती पाई जाते हैं उनके नाम है उश्न कटीबंद्य स्दावाहरवन जो हमीशा रहते हैं उश्न कटीबंद्य पतजडवन और ऐसे पेड़ पोदे जो अपनी जे महहिने के अनुसम्के 1-2 सदाहर 1 तो सदाहर 2 बागी आपको खुद पढ़के लिखना है तो सदाहार वन वे अधिक घने होते हैं और सूरे का प्रकाश भी जमेन तक महुचने नहीं देते इसी प्रकार जो पतचड़ वन होते हैं वो कम घने होते हैं ये वर्ष में एक निश्य समय पर अपने पतियां गिराते हैं वे वन देश के बहुत बड़े फाकों में पाई जाते हैं इसी प्रकार सदा भाहर वन ये वन वर्ष के लग अलग समय पर अपने पतियां गिराते हैं तो नेक्स कोशन है अब हमारा तो ऊचन कटी वन दे वर्षा वनों को सदा भाहर वन क्यों कहते हैं सबसे इंपॉर्डन कोशन है बहुत बार हमसे पूछा गया है तो नेक्स कोशन है अब हमारा कि सदा भाहर वन किसे कहते हैं तो ऊचन कटी वर्ष को सदा भाहर वन क्यों कहते हैं ये वन वर्ष के अलग अलग समय पर अपनी पतियां गिराते हैं जिस प्रकार मैंने अभी आपको बताया है जिसे एक कारण ये हमेशा हरे वरे रहते हैं इसलिए इन्हें वन को सदा बहार वन हम कहते हैं नेक्स कोशन के और चलते हैं अब हम नेक्स कोशन है विश्व की सबसे अधिक वर्षा वाला छेत्र कौन सा है क्या आप मुझे बता सकते हैं विश्व का सबसे अधिक वर्षा वाला वन कौन सा है इसका अंसर है मुंबई आसन सोल या मौसिन सार इसका अंसर है मौसिन ड्राम तो यह पाए जाते हैं महोगनी एव रोजबूड विक्ष कहां देखने को मिलते हैं तो यह मिलते हैं मैग्रोवन में उस्निकटी बंदिया पतजड़ वन में या उस्निकटी बंदिया सदाबहर वन में रोजबूड विक्ष पाई जाते हैं में। नेक्स कोशन हैं जंगल वकरी तक हिम तीन दूंदव कहां पाये जाता है क्या में फहला गर्व प्राइदई प्रण में डिर्व भन में पाये जाता हैं यह या समन पाये जाते हैं इंतर। को मिलते हैं तो मेरा नेक्स कोचन है अब सब्सक्राइब यह अफ़र की सब्सक्राइब तो सही उत्तर हैं हमारा समुद्र से स्थल की ओर जाना आईए खाले स्थानों को भरे गर्मी में दिन के समय शूष के गर्म पवने चलती हैं तो इन्हें हम लू के नाम से जानती हैं अन्द प्रदेश से तमिलाडू में डैश के मोसम में अधिक मात्रा में वर्षा होती हैं तो इसमें वर्षा होती हैं लोडते हुए मांसरों के अरिमसा इसमें वर्षा देखनी को मिलती हैं नेक्स कोशन अब हमारा गुजरात के डैश वन डैश का निवास करते हैं तो गुजरात में क्या होता है गीर तथा एशी शेरे का निवास करते हैं गुजरात में कौन-कौन से जानर पाय जाते हैं गिर पाय जाते हैं तथा एशी आई शेर हमाँ पर देखने को मिलते हैं सुन्द्री मेक रोवन की प्रजाती होती है रही है नेक्स बस हमारा ब्ले को मांसुन को शहर वन के साम की आते हैं आदे कीशोडरी इक कोई भी प्रॉब्लम हो तो एप कमेंट बॉक्क में बता सकते हैं तो thank you for watching my video and please subscribe my channel अगर वीडियो पसंद आए तो भी अगर वीडियो पसंद ना आए तो भी तो अपना important suggestion कमेंट बॉक्स में दे संकते हैं Thank you for watching my YouTube channel शिक्षा विदाशा